है कि ऐसके काम करते हैं सबसे पहले क्विकली हम एक रेकेब कर लेते हOoh हमने स्टार्ट किया था मंटी यूरont 1962 से हुआ ई हैँ आख अभे कि आधी हमिस्टार्ट करते हमगा मटी तुम्हां बतना को ज्रूपर होगा इसकRE के अगर करते हो आगे इंवेस्टमंट यह एड्वांस देते हैं तो यह बैंकिंग बिसनेस की definition में पूरा उतर जाता है लेकिन यहाँ पे एक सवाल था ये काम तो Unilever भी करता है कि लेट से Unilever ने TFC वगेरा issues कर दिये debentures issues कर दिये और public से पैसा लिया और आगे जाकर सुकर invest कर दिया plant and machinery में तो banking ordinance 1962 ने एक clarification दिये एक explanation दिये है कि ये companies banking companies ordinance के ambit में fall नहीं करेंगी तो अगर वो company जो के पाकिस्तान में for example depositors collect करती है cash collect करती है और आगे जाके invest करती है ये banking business की definition fall करेंगी अगली चीज़ जो हमने सबसे important पढ़ी थी banking business क्या होंगे इसके उपर हमें banking ordinance ने बेतहाशे examples दी है for example आप investment कर सकते हो आप customer से deposit ले सकते हो time and demand liabilities कर सकते हो आप TFC में invest कर सकते हो आप shares में invest कर सकते हो आप PIV में invest कर सकते हो आप diventure में invest कर सकते हो आप government के किसी काम के agent बन सकते हो आप मुदारबाए business कर सकते हो आप किसी administration बन सकते हो आप liquidator बन सकते हो बेतहाशा बाते बताई हैं लेकिन कुछ बातें यहां पर समझना बहुत जरूरी है और सबसे important बात जो समझना जरूरी है वो यह जरूरी है कि देखें मैं as in banking business manufacturing business या trading business में नहीं कर सकता मुझे standard ने clearly मना करा हुआ है मुझे ordinance ने clearly मना किया हुआ है कि आप किसी manufacturing में या trading में नहीं कर सकता कि बैंक के पास पढ़ावा है तो बैंक यह बोले के चले मैं इन goods की trading करता हूं other than अगर आपने bill of exchange वगरा की transaction करी भी है simultaneously मैं किसी भी real estate में invest नहीं कर सकता unless मेरा normal course of business हो तो अगर मेरा normal course of business होगा तो मैं normal course of business for example बैंक को ब्रांच चाहिए तो वो real estate के business में जा सकती है वो ब्रांच खरी सकती है ब्रांच का रेंट पर ले सकती है लेकिन apart from that other than normal course of business मैं कभी भी कभी ब्रांच के business में नहीं कर सकता आप समझने कोशिश करिएगा या तो trading business होगा या manufacturing business होगा और real estate का business होगा इन तीनों business में बैंक को अलाव नहीं है कि वहाँ पर business कर सकता है लेकिन for example अगर मैंने हैसकॉल को लॉन दिया हुआ है और हैसकॉल को लॉन देने के लॉन दिया हुआ है उसको आपने इसको आपने डिस्पोस करना है within seven years आप साथ साल के अंदर उसको किसी भी तरीके से dispose करना है, वहाँ पर वो आपको allow करता है, apart from that आपको allow नहीं करता है, अगली चीज़ जो हमने सबसे important पढ़ी वो हमने पढ़ी ती नाम के उपर, कि जी जिस तरह companies act में भी है कि जी अगर आप company बनाते हो तो नाम की कुछ requirements है, simultaneously banking ordinance में भी नाम की कुछ requirements है, सबसे पहली और important requirement यह है, कि आपने अपने नाम के साथ bank का या any of its derivatives का word यूज़ करना पड़ेगा, जो कि brokerage का business कर रही होती है, उनके उपर, उनके उपर bank का नाम लिखना ज़रूरत नहीं है, provided that कि अगर उसने अपने नाम के साथ, अपनी holding company का नाम लिख दिया है, जिससे यह implied है कि यह banking company की subsidy है, for example, अगर आपने देखा होगा, HBL AMC company, NBP AMC company, तो इनके नाम के साथ NBP, HBL, UBL जड़ावा होता है, तो इसलिए इनको अलग से नाम यूज़ करने की ज़रूरत, bank का नाम यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, but provided that State Bank of Pakistan के पास यह right है, कि वो किसी भी company को कह सकता है, आप बैंक का नाम अपने नाम के साथ लिखें, अच्छा जी, यह हमने नाम के सपड़ा था section, फिर हमने कुछ section पढ़ेते हैं, capital से related, देखें, आप banking business में enter होई नहीं सकते हैं, capital के अंदर जो बढ़ी important चीज़ थी, वो यह थी, नहीं आप business को commence कर सकते हैं, नहीं आप business को carry कर सकते हैं, continue कर सकते हैं, unless आपकी capital की requirement पूरी ना हो, कोई भी पाकिस्तान में company आगर banking business कर रही होगी, उसके लिए लाज़मिये जब वो business commence करने जा रही होगी, उसको minimum paid up capital की requirement से comply करना पड़ेगा, मिनिमममपटबी काफिटल की रिकारमेंट से कंस्साइब करना पड़ेगा और मिनिमम पेटप जोगी मिनिमममपटब एक रिकारमेंट वह पी जो स FenThis अरब उपेज और रुपेश 10 बीएंगए 20 ठीक तो आपने ratio होना चाहिए एक capital adequacy ratio होना चाहिए और आपके पास इतना sufficient capital होना चाहिए इतना sufficient capital मौझूद होना चाहिए कि जो आपके एस देखे bank का risk कहां पर है bank का risk इस पर नहीं है कि जो depositors से पैसा लिया वह बैंक का risk इस चीज़ को पर है कि पैसा लेकर मैं आगे invest किया वा है और अगर मुझे वहां से पैसे recover नहीं होगा वो मेरा default कर गया वो मेरा bank corrupt हो गया वहां पर कोई provision वगर आगे तो मैं depositors को कैसे पैसे दूँगा तो इसके लिए start कहता है कि आपका capital AD को सी ratio at least 8% होना चाहिए यह 8% है तो इसके लिए numerator भी होगा इसके लिए denominator भी होगा numerator मेरे पास क्या आता है numerator मेरे पास जो मेरे पास मेरा capital and reserves होंगे जो मेरे पास capital and reserves मेरे पास maintain होंगे यह वो आ रहे होंगे और denominator मेरे पास क्या रहोंगे denominator मेरे पास assets आ रहे होंगे लेकिन company के सारे assets नहीं आ रहे होंगे उन assets के ऊपर जो मैं risk guarantee कर रहा वह उन assets के ऊपर जो मैं risk carry कर रहा हूं for example यह में कैश में मेरे पास पढ़ा हुए उसके उपर zero percent risk है यहां पर कोई अगर एंवांट नियागी अगर यह पैसा मैंने इसकों को दिया वा है अगर यह पैसा मेंने मुचल फंट में इंवेस्ट किया हूँ है तो यहाँ पे मेरे पास क्राइड रिस्क भी है market risk भी है foreign currency risk भी है तो इसकी एक risk weightage निकाली जाती है और इसके भी एक पुरा criteria state वे को पाकिसान ने बैजल 2 के थूरू बताए वाई जिसमें वो बताता है आपको कि जी यह अगर आपने investment यहाँ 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 पर करीब यह तो इतना risk है जो कि आप carry कर रहे है आपने उन assets की एक risk weightage निकालनी है दोनों को divide करना और वो आपका at least 8% या उससे जाधा होना चाहिए अपके पास जो default के chances आपके assets के तो आपका capital at least 8% या उससे जाधा मौजूद होना चाहिए यह प्यारे पच्छों ने कुछ requirement पढ़ी और paid up capital में जो लिखावागी दस अरब रुपे तो फिर एक और section आमारे पास आ जाता है इस शूट कि सब्सक्राइब और paid up capital यहां पेस्टर्ण आप से कहता है कि जो आपका authorized capital होगा जो आपका authorized capital होगा वो हूँ और जो आपके पास आपका subscribe capital होगा गया का अगर आपके पास authorized capital rupees 100 है तो आपका subscribe capital at least 50 neurifica है जाधा होना चाहिए one half of the authorized capital माँ होना चाहिए और आपके पास है जो पेड़ पjak जो आपके पास paid up 我 यह आपके पास paid 25 यह से ज़ादा होना चाहिए और पाकिस्तार में भी रिक्वार्मेंट है कि आपका आपका अब पार्टली पेट कैश नहीं होते हैं अगर आपने शेर्स खरीदने हैं तो आपने फुल फुल पेमेंट करनी पड़ेगी आप पार्शली पेमेंट करके इसको नहीं कर सकते हैं यह सेक्षन है लेकिन यहाँ पर जो अच्छा अगर एक बंदे ने सब्सक्राइब कि वें 50 रुपे के शेर लेकिन पेगें 25 रुपे के शेर तो जो इसकी वोटिंग राइट्स होगी प्यारे बचों वोटिंग राइट्स किसके तुरू डिटरमाइन होगी हमेशा हमेशा जो स्ने अमाण्ट पे हिए जितना पे किया वाइट कंपनी में उतना ओन करता है उतनी उसकी ओकात होगी उससे जादा उसकी कोई उकात नहीं होगी जो पेड़क कैपिटेल है इसके ऊपर एक और सेक्शन आ जाता है और वह सैक्शन यह कहता है कोई भी बंदा पांश परसं की अप्रूवल नहीं होगी अगर उसके पास स्टेट बैंक को पाकिसान की अप्रूवल नहीं है तो स्टेट बैंक के पास बैंकिंग ओडिनेंस टैटियार है कि वह बैंक को यह कह सकता है उस शेयर होल्डर को यह कह सकता है कि आप काइंडली अपने शेयर को disinvest कर दें kindly अपने shares को disinvest कर दें किसी fit and proper person को kindly अपने shares आप disinvest कर दें किसी fit and proper person को लेकिन अगर state bank के पास उसकी approval है उसने state bank से approval लेके पांच परसे ज्याद़ shares acquired किया है और अगर state और बाद में वो बंदा प्रॉपर जब पाकिसान उसको approval दियोगे तो एक condition लाज़ी उसको पर apply की होगी कि क्या वो बंदा fit and proper है या नहीं अगर वो बंदा fit and proper है let's say yes अगर वो बंदा fit and proper है या वो बंदा fit and proper नहीं रहता subsequently fit and proper नहीं रहता अगेन state bank के पास यह राइट है कि उसको कहा सकता है कि आप अपने शेर्स को डिसंवेस्ट करें अगर उस बंदे अगर वो बंदा fit and proper है लेकिन state bank को पाकिस्तान को यह लगता है कि अगर इस बंदे जिस बंदे का पास शेर्स है वो पब्लिक के लिए किसी भी किसम का या depositors के लिए banks के लिए किसी भी किसम का नुकसान दे हो सकता है यहां पर state bank को फॉर मैं example के तौर पर quote कर रहा हूं for example high school company को कोई डिरेक्टर यहां पे भी उसको कह सकता है कि जी kindly अपने shares को आप this invest कर दें किसी fit and proper person को लेकिन यहां पे एक बात है state bank of Pakistan कहता है मैं कोई भी order उस वक्त तक पास नहीं करूंगा जब तक सामने वाले बंदे को मैंने सुनने की opportunity ना दे दियो जब तक सामने वाले को नहीं सुना जाएगा उस वक्त तक उसको कोई भी order उसके against pass नहीं किया जाएगा लेकिन यहां पे एक सबसे important चीज़ है order उस वक्त तक पास नहीं होगा जब तक सामने वाले को सुना नहीं जाएगा जब सामने वाले को सुना जाएगा bank कुछ queries करेगा, सामने वाली कुछ queries करेंगे state bank कुछ queries करेगा, सामने वाले कुछ queries करेगा ये process चलता रहेगा, चलता रहेगा अगर state bank को लगता है आप इन शेयर्स को पर वोटिंग डैट एक्ससाइस नहीं कर सकते हैं, इस शेयर्स को पर अगर कोई डिविडेंट मिलेगा, आपका राइट नहीं है, इस शेयर्स को पर मजीद कोई राइट इश्यू या बोलू इश्यू होता है, आपका इस चीज़ को पर कोई भी राइट अगर State Bank of Pakistan, इन केसे में इन लोगों को आउडर देता है, और अगर ये ओडर से कमप्लाइ नहीं कहता है बाउस, तो State Bank के पास यहाँ तक शैर्ड बेच रहे हैं, कि वो उसके बिहाँ पर उसके शैर्ड बिच सकता है, और उसके बहाँ पर जब उसके shares बेचेगा तो जो भी पैसा रेसीव होगा और जो भी bank की cost incurred होगी, state bank की जो cost incurred होई होगी वो सारा पैसा वो उस बंदे को जमा करा देगा bank के पास, state bank के पास यहां तो इखतियारात है कि वो CDC को भी हुकम दे सकता है, वो stock exchange को भी हुकम दे सकता है वो CDC, वो company को कहके duplicate shares भी issue करवा सकता है वो CDC से कहके उस shares को transfer भी करवा सकता है, sale भी करवा सकता है यह हमने last class तक का सारा sections पढ़ा था प्यारे बच्चों banking company's ordinance 1962 को कुछ sections ते जो के मैंने आपको quick recap करा दिया है अगली चीज़ अगर आपने इसको note करना है तो